पिछली वीडियो में हमने सीखा आकृती की पहचान करके वस्तूओं को छातना आईए देखें कि इस बाट में हम क्या सीखेंगे अलग-अलग आकृतियों की पहचान करके वस्तूओं को छातना छोटू और नेहा आज मेले में कए हैं वहाँ उन्हें एक खेल बहुत पसंद आया चलो छोटू हम खेलते हैं ये खेल बड़ा मजीदार दिख रहा है ठीठा नेहा आंटी ये खेल कैसे खेलना है बच्चों ये खास खेल है इस खेल में तुम्हें एक एक करके यहां टेबल पर रखी सभी वस्तूओं को उनकी आकृति की पहचान करके छातना है और उन्हें वहां रखे चार अलग-अलग डिबों में डालना है पहले डिब्बे में गोल-गेन जैसी दिखने वाली वस्तूओं दूसरे डिब्बे में डिब्बे के जैसी दिखने वाली वस्तूओं तीसरे डिब्बे में बेलन जैसी दिखने वाली वस्तूओं और चोथे डिब्बे में आइस क्रीम के कौन जैसी दिखने वाली वस्तुएं छोटु और नेहा खेलना शुरू करती हैं छोटु सबसे पहले हम ठूनते हैं गोल गेंद के आकरिती जैसी दिखने वाली वस्तुएं हाँ नेहा, मुझे मिल गई एक गोल गेन जैसी दिखने वाली वस्तु, मैं इसे इस डिब्बे में डाल देता हूँ ये रही एक और गोल गेन जैसी दिखने वाली वस्तु हाँ नेहा, इसे भी डिब्बे में डाल दो नेहा ने गोल गेंड जैसी दिखने वाली वस्तू डिब्बे में डाल दी अब बारी है दूसरी आकरिती के जैसे वस्तूओं को ढूनने की चला छोटू, अब हम डिब्बे की आकरिती की तरह दिखने वाली वस्तूओं को ढूनती है बच्चों, क्या आप इन सभी वस्तुमों में से डिब्बे के जैसी दिखने वाली आकरिती ढून सकते हो? सही पहचाना बच्चों, ये रही डिब्बे की आकरिती जैसी दिखने वाली वस्तु मैल गई, ये रही इसके जैसी वस्तू, अभी इसे इस टिबे में ढाल देती है और अब हमें ढूननी है बेलन की आकरिती के जैसी दिखने वाली वस्तू और ये वस्तू मैं ढूनूँगा ने हाँ बच्चों, क्या बेलन के आकरिती के जैसी वस्तु डूणने में छोटू की मदद कर सकते हो? आपने सही सोचा बच्चों, ये वस्तु बेलन के आकरिती जैसी दिखती है छोटू ने बेलन के जैसी दिखने वाली वस्तु डिपे में डाल दी वाँ छोटू, अब आखिरी वस्तु मैं डालती हूँ ये आकृती आइसक्रीम के कौन जैसी है बज्चों, क्या आप आइसक्रीम के कौन जैसी दिखने वाली वस्तु ढून सकते हो सही पैचाना आपने, ये रही कौन के जैसी दिखने वाली वस्तु छोटू और नेहा ने सबी वस्तूओं की आकृति को देखकर उन्हें अलग-अलग डिबों में डाल दिया देखा बच्चो, छोटू और नेहा ने चार अलग-अलग आकृतियों को पहचान कर उनहें कैसे ढूना और एक साथ रखा जैसे गोल्ड गेम जैसी आकृती, आइसक्रीम के कौन के जैसी आकृती, डिबे के जैसी आकृती और बेलन के जैसी आकृती आज के लिए बस इतना ही, इस वीडियो में हमने सीखा अलग-अलग आकृतियों की पहचान करके बस्तुमों को छाटना अगली वीडियो में हम बस्तूओं को छाटने में होने वाली सामाने गलतियों के बारे में जानेंगे तब तक के लिए बाई दोस्तों